तेक्टे अभी में ख़़ाए है हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई न्यू ब्लोग आल अंडर आखी आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बूट की सब्जी एक बूट होता है मैं आपको दिखाती हूं किस तरीके से बूट की सब्जी बनती है और उससे पहले मैं आपको ये टिप्स देना चाहरती हूं और सरदियां आःे तो सरदियों में ज्यादा तर रूसी हो जाती हैं तो रूसी के लिए बालो की जड़ों में दो नीबू और उसים ग्लिसरीन इतनी बड़ी सीशी करई ग्लिसरी मिलाएगा और जड़ों में मलियेगा उस से रूसी खत्म हो जा करी यह देखिए पास से इस तरीके का यह बूट होता है इसकी में आज आपको सबजी बनाना सिखाऊंगी किस तरीके से बनती है और इसके आदी किलो बूट के लिए मैंने यह प्याज लिए हुए चार प्याज करी और एक लैसून की गंठी बाकी मसाले जो सबजी में सब तरीके से इसको बनाते हैं ब Talk गुत त्रुमिये इस तरीके से उपड़िये लिजिएगे पर फिलकर मोटा होता है इस तरीके से इसको पुरहा है सीही थे थे निकलेगा यह देखिए थोड़ा ये ये देखिए पूरा में इसको सीलूंगी सीलने के बाद आपको बताती है आप चाहें इसको गोल साइज में काट सकती है ये थोड़ा बड़ा है मोटा है इसलिए मैं इसको बीच से दो हिस्सों में काटके इसके दो पीस बनाऊंगी वैसे गोल भी काट सकते है इ तरीके से इसको ऐसे अराम से काटिएगा यह वैसे तो बूट के नाम से सायद हर जगे मिल जाए पता नहीं इसको और कुछ भी कहते हैं लेकिन हमारे यह यूपी में इसको बूट के नाम से सब लोग जानती हैं यह देखिए इस तरीके से मैं इसको इस तरीके से काटती हूँ इसके पीस यह देखिएगा इतना मोटा यह बहुत जल्दी गल जाता है इसको अभी मैं फिराई करूँगी पहले फिर मसाले में इसको छोगूँगी इस तरीके से मैं सारे पीस काट लेती हूँ देखिए बहु घाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये जो लोग फिस खाते हैं बिलकुल फिस की तरह बनता है इसका स्वाद भी बहुत अच्छा होता है ये खाने में टेस्टी यह देखिएगा, यह मैंने काट लिया है, अब इसको मैं डिप फ्राई करती हूं, भून के थोड़ा सा तेल डालूंगी, आपको दिखाती हूं किस तरीके इसको थोड़ा फिराई करूंगी, तेल में, आईए, मैं आपको अपने किचिन में ले सकती हूं, यह देखिए, अब मैं इसमें कलाई में तेल डालती हूं, इस तरीके से, देखिएगा, इसको फिराई करने के लिए मैं इसको, यह देखिए, यह इस तरीकी का, यह कटा हुआ है, अब देखिए, मैंने इसमें तेल डाला हुआ है, यह देखिए, अब इसमें मैं यह इसको थो वोला का झाला खाला ईग घाला हो गुट है बोला और जालो बेटल राउन कुट सारा एकल दाल धर बून तरीके से विप यह को दो तिंग में अच्छे से बून जाया और सात में तोड़ा दल भी जाया उसके बाद बत्थक में मसाला तया करतीू हूं प्याज बगर है मैंने दिखाया था को प्याल लेक्सन यह पीसना है वस इसके लिए मुझे देखिए यह मैंने तेल सरसों के तेल में यह थोड़ा में यह बूर भूनती ही इस तरीके से देखिएगा यह देखिए अब लगबग यह बुन चुकाया देखिए इसका कलर चेंज हो गया है यह देखिएगा देखिए अब इसको मैं निकाल लेती तरीके से इसमें मैं सबको निकालके फिर कड़ाई में इसको मसाले डालके शोकूंगी वैसे तो मैं लोगगी कड़ाई का जयाद तर मैं लोगी कड़ाई का ही इस करती हूं नौनिष्के कड़ाई इस सब्जी मुझे जाद अच्छी नहीं लगती उसका स्वाद भी तोड़ा फर्क होता है लोग की काई का बनी हुई सब्जी टेश्टी और अच्छी और आयरन होता है उसमें फायदा करती है इदे की फ्रेंट तर्सों का तेल इसमें हो गया है मैंने मेथी डाली हुई है यह मेथी डालके मैं इसमें प्याज डालती हुई इसको देखिएगा इस तरीके से देखिए यह मैं प्याज डाला इसमें लैसन और प्याज मेथी का इसको इसमें मैंने तबका लगाया है मेथी का देखिएगा फ्रेंट्स इस तरीके से इसको अब यह अब इसमें मैं नमग कशांसा काभ़िए मिर्च olun ख़ोड़ी थीक हमें जीख हिसे छ जाहएं I jumpy मिर्च थोड़ी ती कि डालती हुं मैं के गघ्रम मसाला ये गर्पर अवा कपल तृत मेरा में गर्परी पीस चाहें और सबनाहétais ज्लीर मासाले सब्साएं उसको मसाला जर्मवासाल्रा, यह धनिया क्यसा हुआ दो के प इसको मै एक मैं था बुन थील दे, को जाम दोगा आत्ड हाधर, यह देखिए मैं यह दो जान था आत्या हुआं न था यही थोड़ा सा इसमें आधा गिलाज करी छोटा सा एक कप करी पानी इसमें इस तरीके से डाल के थोड़ी देर के लिए मैं गलाओंगी बीच में देखोंगी फिर यह कुल के एक बार कैसा होता है यह देखी फ्रेंड्स यह लगबर हो चुका है बू गल चुका है यह देखीए इस तरीके से मैं यह दिखाती देखिएगा यह गल चुका है इसको मैं दो मिट के लिए और ढख के रखूंगी इसके बाद इसमें हरा धनिया डाल करके यह देखी फ्रैंट्स यह बूट अच्छे से मेरा भुन भी गया है यह इतना देखिए अब इसको मैं लेट में निकालती हूं फिर हरा धनिया डाल के आपको दिखा यह देखी फैंट्स मैंने यह निकाल लिया है कडाई में से यह देखिए उसमें मैंने यह रा धनिया पतिया डाली हूई है यह देखिएगा कितना बढ़िया बहुत स्वाधिष्ट बनता है बूट आप बनाकर देखिएगा मिल जाए अगर आपके शेहर में इसको और किसी नाम से जानते हैं तो पता नहीं प्लीज ट्राई जरू कीजिएगा बहुत ही टेश्टी बहुत ही अच्छा लगता है खास्त कोंसे पूरियों के साथ खाने में हेलो फ्रेंड्स देखिएगा यह बूट की सबजी मेरी तयार है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है प्ल सब्सक्राइब और लाइक शेयर जरू कीजिएगा प्लीज थैंक यू